Hello and welcome to our channel solo tales. और आज की हमारी मूवी है Aroura Teagarden something new. ये मूवी Detective Aurora सीरीज की एक मूवी है। इस सीरीज के हर एक पार्ट में नई स्टोरी और नई मिस्ट्रीज होती हैं। अगर आपको इसका पिछला पार्ट देखना है तो आप उसे आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं। अब ज़्यादा वक्त ज़ाया ना करते हुए शुरू करते हैं मूवी की बेसिक प्लॉट लाइन। मूवी की स्टार्टिंग में हम अरोरा को देखते हैं। अरोरा इधर किसी अनजान आदमी से डरकर भाग रही थी। भागते हुए अरोरा लाइब्रेरी में पहुंचती है और सामने रखे टेबल में से सीजर उठाकर उसी टेबल के नीचे छिप जाती है। अरोरा किसी भी वक्त उस अनजान आदमी को मारने को तैयार होती है। तभी वो अनजान आदमी अरोरा के पास आ जाता है और नीचे झुककर अरोरा से मजाक के अंदाज में कहता है, क्या तुम मुझे सच में मार डालोगी? तो इस पर अरोरा हंसने लगती है। दरअसल ये सब इधर एक रिहर्सल चल रहा था। अरोरा एक लाइब्रेरी स्टूडेंट थी, इसलिए वो बुक में दर्शाया गया क्राइम रियल लाइफ में री एंड एक्ट करवा के वहां खड़े रीडर्स को दिखा रही थी। ये सब होने के बाद अरोरा के पास उसकी प्रोफेसर आकर कहती है, तुमने बहुत अच्छा काम किया, तुम्हारी एक्ट की वजह से हमारे स्टूडेंट्स को बुक की स्टोरी समझने में काफी हेल्प होगी। शायद मैंने तुम्हें हमारी टीचिंग असिस्टेंट चुनकर सही फैसला लिया है। अरोरा कहती है, वेल शुक्रिया। पता है जब भी मैं कोई क्राइम बुक रीड करती हूँ तो ऐसा लगता है कि सब मेरी आंखों के सामने हो रहा है, इसलिए मैं उसे एक्ट के थ्रू लोगों को समझा पाती हूँ। दोस्तों इधर एक्ट के थ्रू कॉन्सेप्ट को क्लियर करना ही टीचिंग असिस्टेंट का काम होता है। अरोरा ने हाल ही में रेस्टोरेंट में सर्विंग स्टाफ की नौकरी भी ज्वाइन की थी। अरोरा जब ऑर्डर लेकर काउंटर की तरफ जाती है तो वहाँ उसकी मुलाकात डैनियल से होती है। डैनियल इसी रेस्टोरेंट में शेफ का काम करता था। तभी अचानक वहाँ पुलिस ऑफिसर आर्थर आ जाता है। आर्थर और अरोरा एक दूसरे को काफी लंबे समय से जानते थे। आगे इंस्पेक्टर आर्थर अरोरा से कहता है, तुम यहाँ कैसे आई? तुम तो सीटल शहर में मास्टर्स की तैयारी कर रही थी ना? अरोरा कहती है, हाँ मैं मास्टर्स कर रही थी, लेकिन फिर मुझे पता लगा कि यहाँ इस एरिया में कोई लाइब्रेरी साइंस प्रोग्राम होने वाला है जिसमें क्राइम लिटरेचर को जानकर उन्हें समझाने वालों की जरूरत पड़ेगी। इसी के साथ कुछ ही दिनों में यहीं पर मेरी बेस्ट फ्रेंड सैली की शादी होने वाली है, बस इसीलिए मैं इधर आई हूँ। आर्थर कहता है, मुझे अभी भी याद है तुम्हें क्राइम्स के बारे में जानना और पढ़ना बचपन से ही बहुत पसंद था। तुम्हारे बैग में हमेशा क्राइम से जुड़ी कोई ना कोई किताब जरूर रहती थी। अरोरा कहती है, एक्चुअली मैं अब भी क्राइम्स की किताबें पढ़ती हूँ। मैंने हाल ही में इस बुक को खत्म किया है, शायद आपको इसकी स्टोरी पसंद आएगी, इसे ले लो। तब आर्थर वो बुक ले लेता है। काम से लौटने के बाद अरोरा अपनी सिंगल मॉम के घर चली जाती है। अरोरा की मॉम का नाम आइडा था। आइडा रियल एस्टेट से जुड़े बिजनेस संभालती थी। आइडा कहती है, अच्छा हुआ आज तुम जल्दी आ गई, शाम को हमें तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड सैली की पार्टी में जाना है। सैली का नाम लेती ही उस कमरे में सैली अपने फियांसे मैटी के साथ अरोरा से मिलने वहां सच में आ जाती है। मैटी सैली को अरोरा के कमरे में छोड़कर और मेहमानों को पार्टी के लिए इनवाइट करने वहां से निकल जाता है।
सैली कहती है, तीन दिन बाद ही हमारी शादी है और आज शाम हम पार्टी रख रहे हैं। ओ नो, मैं मैटी को तो ये बताना ही भूल गई कि आंट ग्लैडिस ने साढ़े सात बजे तक उनको डिस्टर्ब करने से मना किया था, कहीं मैटी सबसे पहले उनके घर ही ना चला जाए। तो ये बात बताने अरोरा बाहर मैटी के पास जाती है, लेकिन तब तक मैटी अपनी गाड़ी लेकर वहां से जा चुका होता है। तभी अरोरा की नजर सामने एक लेडी पर पड़ती है जो शायद मैटी पर नजर रख रही थी। मैटी के जाते ही वो लेडी भी वहां से चली जाती है। ये सब देखकर अरोरा को थोड़ा अजीब लगता है, लेकिन अरोरा इसे इग्नोर करके वापस अपने घर चली जाती है और सैली को सारी बात बताती है। सैली कहती है, कोई बात नहीं, मैं मैटी को मैसेज कर दूंगी। वैसे क्या आप लोगों को पता है कि मैटी और उसके पार्टनर कार्सन को उनकी कंपनी बेचने का एक काफी बड़ा ऑफर मिला है? अरोरा कहती है, हाँ, वो कंपनी वेब्स का प्लेटफॉर्म है, गीगा ब्लॉग। सैली कहती है, हाँ करेक्ट। अब इसी के साथ मूवी रात को पार्टी के वक्त शिफ्ट होती है। इधर अरोड़ा वहां आए सभी मेहमानों से इंट्रोड्यूस होती है। पार्टी में मैटी की कंपनी का पार्टनर कार्सन भी आया था। कार्सन के पास मैटी की कंपनी के आधे शेयर्स थे। तभी कार्सन मैटी से कुछ जरूरी बात करने उसे लेकर वहां से चला जाता है। फिर जब अरोरा आगे बढ़ती है तब उसे वहां अपनी मॉम और आर्थर बातें करते हुए दिखते हैं। आर्थर कहता है, सुनने में आया है कि सैली का हस्बैंड बहुत जल्द मिलियनेयर बनने वाला है। आइडा कहती है, हाँ ये खबर सच्ची है। वैसे सैली को सब कुछ काफी जल्दी मिल गया। मुझे याद है सैली और मैटी कुछ महीनों पहले तक एक दूसरे को जानते तक नहीं थे और अब उनकी शादी होने जा रही है। इतना कहते ही तीनों को हॉल में से किसी अनजान आदमी के चिल्लाने की आवाज आती है। जब आर्थर पूछता है इधर क्या हो रहा है, तब वो अनजान आदमी मैटी से कहता है, मैं तुम्हें बाद में देख लूंगा। ऐसा कहकर वो आदमी वहां से चला जाता है। इसे देख सैली कहती है, ये आदमी कौन था? मैटी कहता है, मैं नहीं जानता, मैंने तो कभी इसका चेहरा तक नहीं देखा। अरोरा कहती है, फिर भला कोई अजनबी तुम पर इस तरह क्यों चिल्लाएगा? मैटी की सिस्टर जोआना कहती है, और वो तुमसे ऐसा क्यों कह रहा था कि तुमको बाद में देख लेगा? मैटी कहता है, मुझे सच में कुछ नहीं पता। ऐसा कहकर मैटी इस बात को मजाक की तरह लेने लगता है और वहीं सैली भी इस सब को इग्नोर करती है। लेकिन अरोरा समझ गई थी कि जरूर दाल में कुछ काला है। अब इधर सारे गेस्ट सैली की तरफ देख रहे थे, इसलिए अरोरा सबका ध्यान उन पर से डिस्ट्रैक्ट करने के लिए एक छोटी सी स्पीच देती है, जिससे पता लगता है कि सैली अरोरा की कोई ऐसी वैसी फ्रेंड नहीं बल्कि बचपन की बेस्ट फ्रेंड है। आगे अरोरा की मॉम अरोरा को जल्दी घर आने का कहकर पार्टी से चली जाती है। तभी अरोरा वहां रोड में उसी अनजान लेडी को दोबारा नोटिस करती है। जैसे ही कार्सन उस लेडी को भगाने उसकी तरफ बढ़ता है, वैसे ही वो लेडी गाड़ी लेकर वहां से निकल जाती है। अरोरा कहती है, ये लेडी, इसे तो मैंने आज सुबह भी देखा था। कार्सन कहता है, ये लड़की मैटी की एक्स गर्लफ्रेंड ड्वान पाल्मर है। ये तब से मैटी को स्टॉक करके उस पर नजर रख रही है। अरोरा कहती है, किसी पर नजर रखना गुनाह है, तुमने इसकी पुलिस से कंप्लेंट क्यों नहीं की? कार्सन कहता है, डॉन ने अभी तक मैटी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया और वैसे भी मैटी की निजी जिंदगी से मेरा कोई ताल्लुक नहीं।
ऐसा बोलकर कार्सन चला जाता है। अब सीन सैली और मैटी पर शिफ्ट होता है। मैटी इधर सैली से जिद करता है कि आज रात तुम कैब बुक करके घर चली जाओ, दरअसल मैंने कुछ ज्यादा ही ड्रिंक कर लिया है और मुझसे गाड़ी नहीं चलाई जाएगी। ऐसा बोलकर मैटी वहां से चला जाता है। मैटी को जाते हुए इधर अरोड़ा भी देख लेती है। अब अरोड़ा को मैटी पर कुछ डाउट होने लगे थे। अगली सुबह हम अरोरा का रेस्टोरेंट देखते हैं जहां अरोरा काम करती थी। तभी वहां अरोरा से मिलने आर्थर आता है। आर्थर को भी ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई अनहोनी घटने वाली है। इतने में ही वहां सैली और जोआना भी आ जाती हैं। सैली घबराते हुए कहती है, सुबह मैटी ने मुझे कॉल करने का प्रॉमिस किया था, लेकिन आज सुबह से वो कॉल उठा तक नहीं रहा है। इवन उसका रूम भी लॉक्ड है और रूम का कॉम्बिनेशन कोड मुझे नहीं पता। मुझे लगता है कि मैटी को किसी ने किडनैप कर लिया है, शायद हमें मैटी की मिसिंग रिपोर्ट करानी चाहिए। आर्थर कहता है, सॉरी, लेकिन 24 घंटे से पहले मिसिंग रिपोर्ट नहीं कराई जा सकती। तब सैली अरोरा से उसके फियांसे मैटी को ढूंढने की रिक्वेस्ट करती है, क्योंकि अरोरा पहले भी सैली की गुमशुदा बिल्ली और फाइनल ईयर्स के रिपोर्ट कार्ड ढूंढ चुकी थी। अरोरा कहती है, ठीक है, मैं ट्राई करूंगी। इसे सुन जोआना सैली को वहां से लेकर चली जाती है। आर्थर कहता है, पता नहीं कहाँ से शुरू करे। अरोरा कहती है, मैटी के घर से शुरुआत करनी चाहिए, वहीं से कंफर्म होगा कि मैटी गुम हुआ है या नहीं। आगे ये दोनों मैटी की बिल्डिंग में जाते हैं। अरोरा कहती है, हमें कमरे के अंदर जाना होगा। आर्थर कहता है, दरवाजे में हाईटेक कोड लगा हुआ है, इसे तोड़ने के लिए मुझे वेलनेस लॉ का पालन करना होगा और सरकार की परमिशन लेनी होगी। अरोरा कहती है, तुम ये क्या कह रहे हो? हो सकता है कि मैटी अंदर जख्मी हालत में हो और उसे अर्जेंटली हेल्प की जरूरत हो। कम ऑन, दरवाजा तोड़ दो। आर्थर कहता है, फिर भी ये क्राइम होगा, मुझे सस्पेंड कर दिया जाएगा। तब अरोरा पीछे देखती है तो वहाँ के अपार्टमेंट में मरम्मत का काम चल रहा था। अरोरा कहती है, ठीक है, फिर पीछे मुड़ू, हाँ बस ऐसे ही रहना जब तक मैं तुम्हें आवाज ना दूं। ऐसा कहकर अरोरा किसी तरह उस मरम्मत वाले अपार्टमेंट की बैक साइड में पहुंचती है। इस अपार्टमेंट की बालकनी से कुछ ही दूरी पर मैटी के घर की बालकनी थी। यहाँ अरोरा चढ़कर मैटी के बालकनी तक पहुंच जाती है। दूसरी तरफ आर्थर अरोरा के लिए परेशान हो रहा था। तभी अचानक आर्थर को मैटी के कमरे से कुछ गिरने की आवाज आती है। इसे सुन आर्थर को अरोरा की और चिंता होती है। इधर आर्थर गेट तोड़ने ही वाला होता है कि उतने में ही अरोरा खुद अंदर से वो गेट खोल देती है। दरअसल अरोरा से अंदर कोई चीज गिर गई थी। अब अरोरा और आर्थर एक साथ मैटी के कमरे के अंदर जाते हैं। कमरे के अंदर कोई नहीं होता। तभी ये दोनों देखते हैं कि मैटी कमरे में फोन के साथ साथ अपनी गाड़ी की चाबी भी घर ही में छोड़कर गया था। इतना देखते ही अरोरा नीचे झुकती है। नीचे से अरोरा को कप का टूटा हुआ पीस मिलता है। फिर अरोरा की नजर वहीं सामने के कीबोर्ड पर पड़े खून के दाग पर जाती है। ये खून सिर्फ कीबोर्ड में नहीं बल्कि पूरे फर्श में फैला हुआ था और यही खून की बूंदें बाहर बालकनी में आकर खत्म हो रही थी। यहाँ आते वक्त अरोरा ने ये खून इधर नोटिस नहीं किया था।
अब ये दोनों बालकनी से नीचे झांकते हैं और सामने देखने पर इन्हें किसी के जूते दिखते हैं। जब ये दोनों बाहर जाकर गार्डन में देखते हैं तो इधर किसी की डेड बॉडी पड़ी हुई थी। आगे फोरेंसिक टीम को बॉडी की जांच करने बुलाया जाता है। इधर अरोरा और आर्थर को लग रहा था कि किसी ने मैटी को मारकर उसकी डेड बॉडी इधर छिपा दी होगी, पर जब देखा जाता है तो ये डेड बॉडी किसी और इंसान की थी। इसे देख अरोरा और आर्थर को याद आता है कि ये वही आदमी है जो मैटी से झगड़ा करने पार्टी में आया था। अभी तक पुलिस भी नहीं जानती थी कि इस आदमी का असल नाम क्या है। दूसरी तरफ सैली मैटी के लिए बहुत परेशान होती है, लेकिन अरोरा सैली से मिलकर उसे बताती है कि वो डेड बॉडी मैटी की नहीं बल्कि उसके साथ झगड़ने वाले उस आदमी की थी। जोआना कहती है, पर मैटी है कहाँ? तब इसे सुन अरोरा की नजर डॉन पर जाती है जो पास में ही खड़ी थी। अब अरोरा जल्दी से डॉन के पास जाकर कहती है, तुम ही डॉन हो ना, तुम तब से मैटी का पीछा कर रही थी, क्या कल रात भी तुमने मैटी का पीछा किया था? डॉन कहती है, हाँ, मैटी ने मुझे कल रात पार्टी के बाद उसके साथ बात करने बुलाया था। अरोरा कहती है, क्या तुम बता सकती हो कि कल मैटी ने तुमसे क्या बात की थी? क्या उसने किसी आदमी का जिक्र किया था? डॉन कहती है, मेरे और मैटी के बीच की बात मैं तुम्हें नहीं बता सकती। ऐसा कहकर डॉन जाने लगती है। अरोरा कहती है, तुम ऐसे नहीं जा सकती, पुलिस को तुमसे बयान लेना है। लेकिन डॉन कुछ ना सुनते हुए वहां से चली जाती है। डॉन के जाने के बाद अरोरा भी वापस आर्थर के पास पहुंचती है। आर्थर कहता है, डॉन को जाने दो, हम उससे बाद में तहकीकात करेंगे। खैर, हमें उस मरे हुए आदमी के ड्राइविंग लाइसेंस से उसका नाम ब्रॉडी क्रैसर मालूम हुआ है। जोआना कहती है, मैं ऐसे किसी आदमी को नहीं जानती। आगे सैली और जोआना के जाने के बाद आर्थर अरोरा को अकेले में बताता है, ब्रॉडी के सर की दूसरी तरफ से हमें गहरा घाव मिला है। जरूर ब्रॉडी को मारने से पहले उस पर किसी ने सिरेमिक की चीज से हमला किया था। अरोरा कहती है, सिरेमिक से तो चीनी मिट्टी के कप्स बनाए जाते हैं जो हमें मैटी के कमरे से मिले थे, यानी ब्रॉडी छत से कूद कर नहीं मरा बल्कि उसका किसी ने प्री प्लान मर्डर किया था। आर्थर कहता है, एग्जैक्टली, साथ ही खून के निशान मैटी के कमरे में फैले हुए थे और मैटी अभी तक फरार है। हो सकता है कि मैटी ब्रॉडी का खून करके भाग गया हो, लेकिन तुम्हारी सहेली सैली इस थ्योरी को नहीं मानेगी। अब सिर्फ तुम ही उसे समझा सकती हो। तो अरोरा इस पर मान जाती है। आगे अरोरा सैली को समझाने की कोशिश करती है कि उसका फियांसे भी किलर निकल सकता है, तो इसलिए वो अपने फियांसे से ज्यादा एक्सपेक्टेशन ना रखे। लेकिन सैली कहती है, तुम कुछ ज्यादा ही सोच रही हो आंटी, जरा आप ही अरोरा को समझाइए, इसका दिमाग मिस्ट्री बुक्स पढ़ते पढ़ते हर किसी पर शक करने लगा है। मुझे मैटी पर पूरा यकीन है कि वो किसी को नहीं मार सकता, हमें जल्दी से शादी की तैयारी करनी चाहिए। ऐसे कहकर सैली वहां से चली जाती है। आगे हम आर्थर को देखते हैं। आर्थर की टीम मैटी के घर की छानबीन कर रही थी।
तभी वहाँ मैटी के अपार्टमेंट के पास कैस्पर आता है। कैस्पर आते ही आर्थर से पूछता है, ये सब यहाँ क्या चल रहा है? आर्थर बताता है, मैटी सुबह से मिसिंग है और मैटी के गार्डन के पास ही हमें किसी दूसरे इंसान की डेड बॉडी मिली है। तो कैस्पर इस बात पर शॉक होता है और कहता है, इसलिए मैं सोच रहा था कि मैटी आज शॉप क्यों नहीं आया। वैसे आप लोग मैटी के कमरे में क्या ढूंढ रहे हैं? आपको गार्डन में चेक करना चाहिए ना, जहाँ डेड बॉडी मिली थी। आर्थर कहता है, शायद मैटी का कमरा झांकने पर हमें पता लग जाए कि मैटी किधर गया है। सिर्फ मैटी के मिलने से ही ये सारी गुत्थी सुलझ सकती है। कैस्पर कहता है, अच्छा वैसे आपको तो पता ही होगा मैटी के कमरे में जो कंप्यूटर्स हैं वो सिर्फ उसके नहीं बल्कि हमारी कंपनी के हैं, जिसमें कंपनी का सारा बायोडाटा है। अगर आपकी सहमति हो तो क्या मैं उन कंप्यूटर्स को ले जाऊं? आर्थर कहता है, सॉरी पर हमारे हेड की परमिशन के बगैर आप किसी भी चीज़ को नहीं ले जा सकते। कैस्पर कहता है, कोई बात नहीं, बट अगर आपको कंप्यूटर्स में कुछ चेक करना हो तो उससे पहले आपको हमें वारंट दिखाना होगा, वो भी हमारी कंपनी से परमिशन लेकर। आर्थर कहता है, ज़रूर, आप बेफिक्र होकर जा सकती हैं। इसे सुन कैस्पर वहां से चला जाता है। अब सीन वापस से अरोरा के घर पर शिफ्ट होता है। अरोरा इधर अपनी मॉम को बताती है कि ब्रॉडी नाम का वो आदमी कैलिफोर्निया में अपने पेरेंट्स के साथ रहता था, लेकिन तीन साल पहले ब्रॉडी के फादर कार एक्सीडेंट में गुजर गए और ब्रॉडी की मॉम भी इस हादसे के ठीक एक महीने बाद मारी गई, इसलिए ब्रॉडी वहां अकेला रहता था। आयडा कहती है, ये केस काफी अजीब लगता है। अरोरा मुझे प्रॉमिस करो कि तुम इस केस से जहां तक हो सके दूर रहोगी। अरोरा कहती है, मॉम आप चिंता मत करिए, मुझे कुछ नहीं होगा। आगे अरोरा अपने प्रोफेसर की लाइब्रेरी जाती है। अरोरा प्रोफेसर से कहती है, मुझे कंप्यूटर से किसी के बारे में सर्च करना है। दरअसल मेरी फ्रेंड की फियोन्से के घर के पास एक आदमी का मर्डर हो गया है। प्रोफेसर कहती है, फिर तुम इसमें क्या सर्च करना चाहती हो? अरोरा कहती है, मुझे एग्जैक्टली तो नहीं पता, शायद विक्टिम और मैटी की कंपनी के बारे में। प्रोफेसर कहती है, ठीक है, पर पहले तुम्हें मेरे एक क्वेश्चन का जवाब देना होगा। तो बताओ इंफॉर्मेशन साइंस का एट प्रिंसिपल क्या है? अरोरा कहती है, इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग कोई भी इंसान किसी तरह की इंफॉर्मेशन अकेले नहीं बना सकता। उस इंफॉर्मेशन तक पहुंचने के लिए उसे किसी दूसरे के कांटेक्ट या रिलेशन में आना होगा। प्रोफेसर कहती है, राइट। अरोरा कहती है, अरे हाँ, इसी प्रिंसिपल को फॉलो करके मैं ब्रॉडी कैसर की जानकारी निकाल सकती हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फिर सीन पुलिस स्टेशन पर शिफ्ट होता है। इधर आर्थर अपने हेड डिटेक्टिव कुक को बताता है, हमने ब्रॉडी के बारे में पता किया, लेकिन उसका दूर दूर तक मैटी के साथ कोई रिलेशन नहीं था। कुक कहता है, वो कहीं काम करता था? आर्थर कहता है, बिल्कुल नहीं, असल में उसके पेरेंट्स के पास काफी प्रॉपर्टी थी, इसलिए उसके पास बगैर कमाए पैसे आते रहते थे। कुक कहता है, फिर वो यहाँ क्या करने आया था? आर्थर कहता है, ये तो अभी तक नहीं पता लगा, शायद हमें मैटी की तरफ से इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ानी चाहिए।
कुक कहता है, हमने मैटी के घर की अच्छे से छानबीन कर ली, लेकिन हमें वहाँ कुछ नहीं मिला। इवन मैटी के फोन में किसी की धमकी भरे मैसेज तक नहीं थे। खैर, इतना तो साफ है कि मैटी ने ब्रॉडी के बारे में झूठ बोला था। असल में मैटी ब्रॉडी को अच्छे से जानता था और शायद इसलिए मैटी ने ब्रॉडी का खून कर दिया, इसलिए वो अभी तक फरार है। आर्थर कहता है, पर मैटी के पास मर्डर करने का क्या मोटिव रहा होगा? कुक कहता है, मैटी के कंप्यूटर चेकिंग का वारंट निकलने पर हमें मोटिव भी पता लग जाएगा, पर फिलहाल हमें मैटी की एक्स लवर डॉन को ढूंढकर उसका बयान लेना चाहिए। दूसरी तरफ अरोरा को कुछ नया पता लगता है। असल में सोशल मीडिया पर ब्रॉडी की मॉम के नाम से एक अकाउंट था और उस अकाउंट में एक तस्वीर थी जिसमें ब्रॉडी और मैटी एक साथ दिख रहे थे। मतलब मैटी ने उनसे झूठ बोला था कि वो ब्रॉडी को नहीं जानता। अगली सुबह अरोरा ये तस्वीर मैटी की बहन जोआना को दिखाती है। जोआना को भी ये देखकर हैरानी हुई थी। अरोरा बताती है, ये तस्वीर पाँच साल पुरानी है। मैटी न सिर्फ ब्रॉडी बल्कि ब्रॉडी के पेरेंट्स को भी जानता था और ये तस्वीर ब्रॉडी के फादर की बर्थडे पार्टी में क्लिक किया गया है। जोआना कहती है, प्लीज इस तस्वीर को पुलिस तक मत पहुंचने देना, वो लोग बेफालतू में मैटी पर और ज्यादा शक करने लगेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि इस सब के पीछे डॉन का हाथ है। डॉन को मैटी से शादी से पहले बदला लेना होगा, इसलिए वो मैटी को मारने गई होगी, लेकिन ब्रॉडी नाम का ये आदमी उनके बीच आ गया होगा। तभी इतना बताते ही वहाँ पर आर्थर आ जाता है। आर्थर को इधर अरोरा ने ही वो फोटो देने बुलाया था। आर्थर कहता है, आप दोनों डॉन के बारे में बात कर रहे थे ना, फिलहाल हमारे ऑफिसर्स उसी की तलाश में हैं, तब तक के लिए मर्डर का सारा शक तुम्हारे भाई पर ही रहेगा। आगे आर्थर अपने ऑफिस में होता है, तभी आर्थर के पास डिटेक्टिव कुक एक रिपोर्ट लाकर कहता है, ये ऑटोप्सी का प्रीव्यू रिपोर्ट है। इसके अकॉर्डिंग जो चोट हमें ब्रॉडी के सर में मिली थी वो चोट किसी आदमी का काम नहीं है। ऐसी चोट इंसान को तब लगती है जब वो काफी ऊपर से नीचे गिरता है। मतलब ब्रॉडी छत से गिरने पर ही मरा था, यानी इसमें कोई कत्ल का मामला नहीं है, पर फिर भी हो सकता है कि ब्रॉडी को किसी ने धक्का दिया हो। खैर, एक खुशखबरी है, हमें फाइनली डॉन मिल गई। चलो देखते हैं कि हमें डॉन के बयान से क्या पता लगता है। आगे ये दोनों डॉन से इंटेरोगेट करती हैं। आर्थर कहता है, अरोरा ने हमें बताया कि आप मर्डर वाली रात मैटी से मिलने गई थी, वहीं आप दोनों के बीच कुछ बातें भी हुई थी। डॉन कहती है, अरोरा झूठ बोल रही है, मैं मैटी से उस दिन नहीं मिली। कुक कहता है, अरोरा इस बारे में हमसे झूठ क्यों बोलेगी? डॉन कहती है, अगर मैं मैटी से मिलने भी गई होंगी तब भी मैं आप लोगों को हमारे बीच हुई बात नहीं बताऊंगी, क्योंकि वो बातें उसने मुझ पर भरोसा करके बताई थी और मैं उसका भरोसा कभी नहीं तोड़ूंगी। कुक कहता है, ये कोई खेल नहीं है बल्कि मर्डर इन्वेस्टिगेशन है, आपको हमें सब बताना ही होगा। डॉन कहती है, माफ कीजिए, मैं मैटी को धोखा नहीं दे सकती। तो इसे सुन डिटेक्टिव कुक गुस्सा होकर वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ अरोरा अभी तक इस केस के बारे में सर्च कर रही थी। अरोरा अपनी प्रोफेसर से कहती है, मैंने पब्लिक कोर्ट का डाटाबेस चेक किया और देखिए मुझे क्या पता लगा। ब्रॉडी के फादर जॉन ने अपने एक्सीडेंट से पहले बैंक फाइल की थी, यानी उनका बिजनेस पूरी तरह बर्बाद हो गया था। प्रोफेसर कहती है, ये इन्फॉर्मेशन तो कहीं नहीं है। अरोरा कहती है, इतना ही नहीं, मुझे ब्रॉडी की मॉम का डिलीट किया हुआ एक सोशल मीडिया पोस्ट मिला। उसमें वो बता रही थी कि उनके हस्बैंड जॉन ने सिलिकॉन वैली की जॉब छोड़कर किसी नए रिस्की बिजनेस पर हाथ आजमाया था। मैं वो पोस्ट अभी आपको भी दिखाती हूँ। ऐसा कहकर अरोरा जैसे ही पोस्ट देखने जाती है वैसे ही वो पूरा अकाउंट डिलीट हो जाता है और कंप्यूटर में एरर दिखाने लगता है। अरोरा समझ नहीं पाती क्योंकि वो अकाउंट बीस मिनट पहले तक यही था। प्रोफेसर कहती है, शायद किसी और ने इस अकाउंट को एक्सेस करके डिलीट कर दिया होगा। आगे अरोरा चुपके से मैटी के घर के अंदर जाती है। यहाँ मैटी का लैपटॉप ऑन था और इसमें कार्सन ने मैसेज किया था कि मैंने उस आदमी को तुम्हारे पैसे दे दिए हैं और अब उसे और पैसे नहीं चाहिए। इतना देखते ही अरोरा पर चुपके से कोई आदमी हमला करता है। असल में ये आदमी खुद मैटी ही था। अरोरा इसे देखकर शॉक होती है कि मैटी जिंदा है। मैटी घबराते हुए कहता है, मुझे लगा कि तुम डुआन पाल्मर होगी, सिर्फ वही चोरों की तरह मेरे कमरे में आती है। अरोरा कहती है, तो तुम इधर थे, पता है सैली तुम्हारे लिए कितना परेशान है। मैटी कहता है, सॉरी, एक्चुअली मैं इधर काम में काफी बिजी था और पुलिस मेरा फोन तक ले गई जो मैं कॉल कर सकूं, पर अब मैं शादी के लिए वापस लौट आया हूँ। ऐसा बोलकर मैटी अपना पेन ड्राइव निकाल लेता है। अरोरा कहती है, तुम शादी नहीं बल्कि इंटरनेट से वो सारा डाटा निकालने आए थे जो तुम्हारे कंप्यूटर में स्टोर था, पर मुझे इंटरनेट में तुम्हारी और ब्रॉडी की तस्वीर मिल चुकी है। पुलिस जल्द ही वो सारा डाटा तुमसे ले लेगी। ऐसा कहकर अरोरा पुलिस को कॉल करती है। आगे पुलिस वाले जांच के लिए मैटी को वहां से पकड़कर ले जाती हैं। वहीं कस्टडी में जब डुआन मैटी को गुजरता देखती है तो वो मैटी का नाम चिल्लाती है। मैटी एक नजर डुआन की तरफ देखता है और पुलिस वाले मैटी को ले जाती हैं। ऑफिसर कुक मैटी को ब्रॉडी की डेड बॉडी की तस्वीरें दिखाता है। मैटी कहता है, मेरा इस आदमी के मर्डर से कोई लेना देना नहीं। डिटेक्टिव कुक कहता है, सबसे पहले तुमने अपनी फैमिली और फ्रेंड को इस अंधेरे में रखा कि तुम इस आदमी को नहीं जानती थे, लेकिन ये बात गलत साबित हुई और इसके मर्डर के बाद अचानक से तुम कहीं गायब हो गई। मैटी कहता है, मैं जानता हूँ ये सब देखकर आप लोगों को यही लगेगा कि मैं ही किलर हूँ, लेकिन पहले मैं अपने लॉयर से बात करना चाहता हूँ। वैसे भी आपके पास मुझे देर तक अरेस्ट रखने का कोई चार्ज नहीं है। कुक कहता है, तुम्हें चार्ज चाहिए? ठीक है, मैं डीए से बात करता हूँ। कुक डीए से फोन में बात करने के बाद आर्थर से कहता है, डीए हमारे चार्ज को अप्रूव नहीं कर रहा क्योंकि हमारे पास मैटी के खिलाफ कोई पुख्ता सबूत नहीं। भले ही मैटी के कमरे से खून मिला था, लेकिन ब्रॉडी की मौत छत से गिरने के कारण हुई थी, इसलिए मैटी को आजाद कर दो। अगली सुबह अरोरा और सैली मैटी के छुटते ही उससे अपनी तरह से इन्वेस्टिगेट करते हैं। अरोरा कहती है, तुमने हमें ब्रॉडी के बारे में झूठ क्यों बोला था कि तुम उसे नहीं जानते? मैटी कहता है, मैं सच में ब्रॉडी को पर्सनली नहीं जानता था, मैं बस उसे एक बार पार्टी में मिला था। दरअसल ब्रॉडी के फादर यानी मिस्टर जॉन मेरे अच्छे दोस्त थे और दुर्भाग्य से जिसकी गाड़ी से मिस्टर जॉन का एक्सीडेंट हुआ था वो गाड़ी मेरी ही थी, इसलिए शायद उस रात ब्रॉडी मुझसे माफी मंगवाने आया था, पर मुझे ब्रॉडी याद ही नहीं आया।
अरोरा कहती है, डॉन ने बताया कि उसने पार्टी के बाद तुम्हारा पीछा किया था और तुमसे बात भी की थी। मैटी कहता है, डॉन कुछ भी बकती रहती है, मैं तो आधी रात से पहले घर भी नहीं लौटा था। एक्चुअली बीच रास्ते में ही मेरा इरादा बदल गया और मैं घर की जगह बाहर चला गया। लगभग आधी रात तक मैं बार के अंदर ही रहा। वहाँ मेरे साथ फ्रेड हास्किन नाम का कोई शराबी भी था, उसी ने मुझे मेरे घर छोड़ा था, लेकिन घर में मुझे कुछ ठीक नहीं लगा, इसलिए मैं वापस बाहर आ गया और यूं ही टहलते टहलते एक मोटल की तरफ पहुंचा। मोटल में मेरे पास कुछ नहीं था, ना फोन ना गाड़ी। उस मोटल में लेटते ही मुझे नींद लग गई। सैली कहती है, फिर भी पूरे दो दिन तक तुम्हें मेरी याद नहीं आई, तुमने मुझे एक कॉल तक नहीं किया। मैटी कहता है, मैं डर गया था जब मैंने टीवी पर न्यूज़ देखा तो पता लगा कि पुलिस मेरी तलाश में है, इसलिए मैं दो दिनों तक उसी मोटेल में छिपा रहा। लेकिन फिर मुझे याद आया कि ब्रॉडी के मेरे साथ मेरे कंप्यूटर और इंटरनेट में कुछ तस्वीरें हैं, अगर वो तस्वीरें पुलिस के हाथ लग गई तो वो लोग मुझे झूठे आरोप में अरेस्ट कर लेंगे, इसलिए कल रात मैं उन सारे डाटा को डिलीट करने अपने कमरे में दोबारा गया, पर अरोरा ने मुझे पकड़ लिया। सैली, मुझे पता है मैंने तुम्हारे साथ ठीक नहीं किया, लेकिन मैं अब भी तुमसे सच्चा प्यार करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो इधर सैली इतनी नाराजगी के बाद भी मैटी को माफ कर देती है और उसके साथ वहां से निकल जाती है। तभी अरोरा के पास आर्थर आकर कहता है, मैटी के पास हमारे हर सवाल का जवाब है। अरोरा कहती है, मुझे इसके जवाबों पर यकीन नहीं होता, जरूर इसने हमसे झूठ बोला है। हमें किसी तरह इसकी बात कंफर्म करने के लिए उस शराबी आदमी फ्रेड हस्किन का पता लगाना होगा, वरना कल ही ये हत्यारा मेरी बेस्ट फ्रेंड सैली से शादी कर लेगा। रात के समय आर्थर फ्रेड हस्किन के बारे में पता करने उसी बार के अंदर जाता है जहां उस रात मैटी गया था। आर्थर इधर के एक रेगुलर शराबी से पूछता है, क्या तुम फ्रेड हस्किन को जानते हो? फ्रेड दो दिन पहले इसी फोटो वाले आदमी के साथ रुका था। शराबी कहता है, हाँ मैं ही फ्रेड हस्किन हूँ। ऐसा कहकर फ्रेड उस रात हुए इंसिडेंट के बारे में बताने लगता है और फिर ये सीन यहीं कट होता है। फिर हम अरोरा को देखते हैं। अरोरा आज रात के अंदर कुछ भी करके इस मिस्ट्री को सुलझाना चाहती थी, क्योंकि अगली शाम को ही सैली की शादी हो जाएगी। तभी अरोरा से मिलने आर्थर आता है और अरोरा जल्दी से आर्थर को अपने कमरे के अंदर खींचती है। आर्थर देखता है कि अरोरा ने अपने कमरे में केस से जुड़े हर फोटोज चिपका रखी थी। यहाँ आर्थर अरोरा को बताता है कि मैटी की अलीबी बिल्कुल सच्ची है, वो आधी रात तक यानी मर्डर होने के बाद भी बार के अंदर था। अरोरा कहती है, चलो अब मेरा शक दूर हुआ। तभी यहाँ आर्थर बोर्ड में लगी एक फोटो गौर से देखता है। अरोरा कहती है, ये फोटो ब्रॉडी के फादर की पार्टी से है, इसमें ये मिस्टर जॉन है। कैप्शन के अकॉर्डिंग ये आदमी अल्बर्टो है, बट इस आदमी का नाम मुझे नहीं पता। आर्थर कहता है, चार घंटे पहले मैं इसी आदमी से बात कर रहा था, यही आदमी फ्रेड हस्किन है। मतलब फ्रेड और मैटी बार में पहली बार नहीं मिले थे, बल्कि उनकी मुलाकात जॉन के पार्टी में ही हो गई थी। अरोरा कहती है, मतलब मैटी की अलीबी झूठी हो सकती है, हम फिर से वहीं आ गए जहां हमने शुरू किया था। खैर हमें सबसे पहले पता लगाना होगा कि इनका ये तीसरा पार्टनर अल्बर्टो कौन है। अगले दिन रेस्टोरेंट से निकलते वक्त अरोरा को अल्बर्टो की तरफ से एक कॉल आता है, पर यह कॉल अल्बर्टो ने नहीं बल्कि उनकी पैरालीगो सैरा ने किया था।
पैरालीगो का काम लोगों के ईमेल्स का जवाब देना होता है और अरोरा ने एल्बर्टो को ईमेल भेजा था। अरोरा सारा से कहती है, क्या आप मुझे बता सकती हैं कि ब्रॉडी के फादर जॉन और आपके बॉस एल्बर्टो का क्या रिश्ता था? सारा कहती है, वह दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, लेकिन मैं आज तक मिस्टर जॉन के डेथ को याद करती हूँ तो मुझे बुरा महसूस होता है। पता नहीं पुलिस ने उनकी डेथ को क्यों इन्वेस्टिगेट नहीं किया। अरोरा कहती है, वह मिस्टर जॉन की मौत तो एक्सीडेंट से हुई थी ना? सैरा कहती है, मजाक कर रही हो, जॉन अपने एक्सीडेंट के तीन दिन बाद ही कोर्ट में किसी के खिलाफ कंप्लेंट डालने वाले थे, बट ऐसे में ही उनका एक्सीडेंट हो गया। कोई भी बता सकता है कि ये एक वेल प्लान्ड एक्सीडेंट था। इतना बताते ही उस रेस्टोरेंट में सैली और जोआना आ जाते हैं। दरअसल इन लोगों ने इसी रेस्टोरेंट में मैरिज पार्टी प्लान की थी। सैली कहती है, ओ नो, मैं वेडिंग प्रेजेंट तो गाड़ी में ही भूल आई। अरोरा कहती है, कोई नहीं, उन्हें मैं निकाल लूंगी। तभी अरोरा को आर्थर का कॉल आता है। आर्थर कहता है, मुझे रिपोर्ट से पता लगा कि मिस्टर जॉन की गाड़ी एक रेयर साइड से टूटकर नदी में गिर गई थी। इसी के साथ आज सुबह सुबह जब मैंने कार्सन के सामने फ्रेड हस्किन का नाम लिया तब उसने मेरे सवाल का जवाब ठीक से नहीं दिया और अजीब तरह से बिहेव करने लगा। अरोरा कहती है, यानी मेरा शक सही साबित हो रहा है। खैर आपको याद तो है ना, आज मुझे आपको मिस्टर जॉन के लॉसूट के बारे में बताना है जो उन्होंने मरने से पहले फाइल की थी। मैंने किसी तरह जॉन के लॉयर को कन्विंस कर लिया है, वो मुझे दोपहर तक उस लॉसूट की कॉपी दे देगा। ऐसा कहकर अरोरा कॉल रख देती है और गाड़ी से सैली का बताया गिफ्ट निकालकर जाने लगती है कि उतने में ही अरोरा की तरफ एक गाड़ी तेजी से आगे बढ़ती है। ये गाड़ी अरोरा को उड़ाने ही वाली थी, पर उससे पहले डैनियल अरोरा को एकदम से बचा लेता है और वो गाड़ी सीधा जाकर सामने ठुकती है। इतनी आवाज सुनकर आर्थर वहां पहुंचता है। फिर जब गाड़ी खोलकर देखा जाता है तब अंदर डॉन बैठी हुई थी। दरअसल डॉन ने अरोरा को सैली समझकर मारने की कोशिश की थी क्योंकि अरोरा ने सैली का कोट पहना हुआ था। अब मर्डर अटेम्प्ट करने के इल्जाम पर डॉन को अरेस्ट कर लिया जाता है। आगे हम मैटी को उसकी शादी की तैयारी करता हुआ देखते हैं। तभी वहां मैटी से मिलने उसका बिजनेस पार्टनर कैस्पर आ जाता है। मैटी कैस्पर को यहाँ नॉर्मल फ्रेंड जैसे मिलने का नाटक करता है, लेकिन कैस्पर कहता है, तुमने मुझे क्या मैसेज किया है? तुम्हारे पास हमारे ईमेल के स्क्रीनशॉट्स हैं, मैं तुम्हें पहले ही धमका रहा हूँ। तब मैटी कैस्पर को बीच में शांत कराकर कहता है, हाँ मेरे पास उन ईमेल्स की स्क्रीनशॉट एक पेन ड्राइव में है, लेकिन ये मुझ तक ही रहेंगे एक इंश्योरेंस की तरह, क्योंकि मुझे डर है कि जॉन के जैसे तुम कहीं मुझे भी ना मरवा डालो। जैसे ही मुझे कंपनी का आधा पैसा मिल जाएगा वैसे ही मैं वो स्क्रीनशॉट तुम्हें ड्राइव के अंदर दे दूंगा, ये मेरा प्रॉमिस है। कैस्पर कहता है, आज सुबह आर्थर ने मेरे सामने फ्रेड हस्किन का नाम लिया था, आखिर तुमने उस हस्किन को भी हमारे प्लान में शामिल कर ही लिया, वो भी मुझसे बगैर पूछे। मैटी कहता है, मुझे ऐसा करना पड़ा, नहीं तो ब्रॉडी के मर्डर का शक सीधा मुझ पर जाता।
कैस्पर कहता है, तुम लोगों के सामने भोले दिख सकते हो, लेकिन मेरे सामने नहीं। मैं जानता हूँ कि तुम हस्किन का इस्तेमाल मुझे फंसवाने में करोगे। दोस्तों, इसका मतलब मैटी और कैस्पर ही असली किलर थे। दूसरी तरफ अरोरा को अचानक से आर्थर का कॉल आता है। आर्थर कॉल में बताता है कि डॉन निर्दोष है। डॉन के फादर ने हमें इस बात का प्रूफ दिखाया कि ब्रॉडी के मर्डर के वक्त डॉन उन्हीं के साथ थी। अरोरा कहती है, ठीक है, फिलहाल मैं उस लॉ सूट को लेने जा रही हूँ जो मैंने मंगवाई थी। फिर सीन सैली पर शिफ्ट होता है। जोआना जैसे ही सैली के कमरे से बाहर जाती है, वैसे ही कार्सन उस कमरे में जबरदस्ती एंटर हो जाता है। पर यहाँ दरवाजा लगने से पहले ही अरोरा भी अंदर चली आती है। अरोरा ने वो लॉ सूट पढ़ लिया था, लेकिन अरोरा के कुछ बताने से पहले ही कैस्पर उन दोनों को अपनी गन दिखाता है। कैस्पर कहता है, घबराओ मत, मैं बस मैटी से पेन ड्राइव छीनने के लिए तुम्हें थोड़ा सा धमकाऊंगा। सैली कहती है, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, मैटी तो तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड है ना। अरोरा कहती है, वेल, ये दोनों तभी तक फ्रेंड्स थे जब तक इन्होंने क्राइम्स को एक साथ अंजाम दिया था। सबसे पहली बात, गीगा ब्लॉग वेबसाइट का आइडिया इनका नहीं था, बल्कि वो आइडिया ब्रॉडी के फादर जॉन का था। जॉन ने ही उस वेबसाइट की कोडिंग की थी। उनके फाइल के इस लॉ सूट के मुताबिक उन्होंने कोर्ट में ऐसा दावा किया था कि वेबसाइट की 90% कोडिंग उन्होंने ही की है, इसलिए उन्हें साइट से जनरेटेड आधे पैसे दिए जाएं। इस लॉ सूट के सबमिट होने से कुछ दिनों पहले ही तुम्हारी और मैटी की मुलाकात फ्रेड हस्किन से हुई। हस्किन एकदम बेरोजगार आदमी था, इसलिए मैटी ने हस्किन को थोड़े पैसे देकर अपने लिए झूठी अलीबी तैयार करवाई। कैस्पर कहता है, ठीक है, बस यहीं रुक जाओ, अगर तुमने आगे कुछ बोला तो। अरोरा कहती है, तो क्या क्या तुम फिर से हस्किन को हायर करके मुझे भी मरवा डालोगे जिस तरह तुमने जॉन को मरवाया था? सैली कहती है, ये तुम क्या कह रही हो? अरोरा कहती है, मिस्टर जॉन तीन दिन बाद कोर्ट में याचिका डालने वाले थे, पर उससे पहले ही उनकी कार क्रैश में मृत्यु हो गई। लेकिन वो कार क्रैश पहले से ही प्लान किया हुआ था। इस कार क्रैश को करने के लिए मैटी ने हस्किन को पैसे दिए थे। इवन मैंने मैटी को एक मेल डिलीट करता हुआ देखा था, उसमें मैटी ने कार्सन से किसी को पैसे पे करने की बात की थी। मे बी जो फ्लैश ड्राइव कार्सन मैटी से चाहता था उसमें वो ईमेल भी शामिल होगा। बीच में कार्सन कहता है, अब मेरा वक्त ज्यादा ज़ाया मत करो, मैं बस मैटी से वो फ्लैश ड्राइव लेकर चला जाऊंगा। अगर तुम दोनों को जिंदा रहना है तो तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। तो इसे सुन अरोरा मैटी को कॉल करके उसे अपनी इस वक्त की सिचुएशन के बारे में बताती है। तो इसे सुन मैटी जल्दी से उनके कमरे के पास आता है। मैटी के आते ही कार्सन सैली को होस्टेज बनाते हुए कमरे से बाहर निकलता है और मैटी से वो फ्लैश ड्राइव अपने हवाले करने कहता है। वहीं इस दौरान अरोरा चुपके से बॉटल लेकर कार्सन की तरफ बढ़ने लगती है, पर अरोरा के बॉटल हिट करने से पहले ही आर्थर पीछे से आकर कार्सन को पकड़ लेता है और अरोरा सैली को खींचते हुए कार्सन से दूर लाती है। इधर सैली और अरोरा जोर से एक दूसरे को हग करती हैं।
अब केस सॉल्व होते ही पुलिस वाले मैटी और कार्सन को जेल ले जा रहे थे। तभी अरोरा केस के एक पहलू पर जोर डालती है कि अगर मैटी ने ब्रॉडी का मर्डर अपने कमरे में किया था तो मैटी ने उसी वक्त कंप्यूटर से सारा डाटा डिलीट क्यों नहीं किया। साथ ही कैस्पर भी मैटी के कमरे का लॉक नहीं जानता था, यानी वो भी ये मर्डर नहीं कर सकता। ऐसा सोचती ही अरोरा को वो प्रिंसिपल याद आता है जिसके अकॉर्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन इंसान को दूसरे के कॉन्टैक्ट में आने से मिलती है। इतना ध्यान आते ही अरोरा की नजर मैटी की सिस्टर जुआना पर पड़ती है। अरोरा भागकर सीधा जुआना की तरफ जाकर कहती है, ब्रॉडी कैसर का मर्डर मैटी या कैस्पर ने नहीं बल्कि तुमने किया था। मैटी के साथ इतने सालों तक रहने की वजह से तुम्हें मैटी के दरवाजे का लॉक भी पता था। इवन पार्टी की उस रात तुम भी मैटी के लिए थोड़ा परेशान थी और मैटी के जाने के जस्ट बाद तुम भी पार्टी से निकल चुकी थी। जरूर तुमने मैटी के अपार्टमेंट के अंदर जाकर उसके आने का इंतजार किया होगा, लेकिन दरवाजा खोलने पर तुम्हारे सामने मैटी नहीं बल्कि ब्रॉडी था, जो गुस्से में मैटी से बदला लेने आया था। जोआना कहती है, ब्रॉडी बार बार मैटी को मारने की धमकी दे रहा था, वो मैटी के आते ही उसे मार डालता। अरोरा कहती है, इसलिए तुमने ब्रॉडी के सर में कब से मारने की कोशिश की, लेकिन थोड़ा खून निकलने के अलावा ब्रॉडी को कुछ नहीं हुआ। और फिर ब्रॉडी ने गुस्से में तुम्हारा बालकनी तक पीछा किया, तब बालकनी में मौका पाकर तुमने उसे किसी तरह धक्का देकर मार डाला। जोआना कहती है, मैं बस अपने भाई को बचाना चाहती थी, मैंने अपनी मॉम से उसे हमेशा बचाने का प्रॉमिस किया था। अरोरा कहती है, तुम्हारा भाई मैटी दो मर्डर के इल्जाम पर अरेस्ट कर लिया गया है। जोआना कहती है, मुझे पता है, लेकिन मैं ये नहीं चाहती थी, मुझे लगा कि ये मर्डर कोई साबित नहीं कर पाएगा और मैटी अपनी अलीबी के कारण रिहा हो जाएगा, लेकिन सब उल्टा हो गया। ये सारी बातें जोआना आर्थर के सामने कन्फेस करती है। इसी कन्फेशन के बाद पुलिस जोआना को हिरासत में लेकर मैटी को रिहा कर देती है, क्योंकि मैटी कार्सन का पार्टनर जरूर था पर उसके खिलाफ कोई एविडेंस नहीं थे। यहाँ तक कि मिस्टर जॉन के मर्डर का कॉन्ट्रैक्ट भी मैटी ने कैस्पर से दिलवाया था। यहाँ मैटी फिर से सैली को शादी के लिए मनाने लगता है। तभी अरोरा आकर मैटी को बताती है कि असली किलर तुम्हारी सिस्टर थी। इसे सुन मैटी अपनी सिस्टर की तरफ भागता है। एंडिंग सीन में हम अरोरा को उसकी दोस्त सैली के साथ रेस्टोरेंट में देखते हैं। यहाँ सैली अरोरा का शुक्रिया अदा करके कहती है, अगर तुम नहीं होती तो आज ठीक इसी टाइम पर मैं उस मुजरिम से शादी कर रही होती। इसका मतलब सैली ने मैटी से शादी ना करके उसे रिजेक्ट कर दिया था, क्योंकि शायद आगे चलकर मैटी कुछ इससे भी बड़ा क्राइम कर सकता था। इसी एंडिंग के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। तो होप है कि दोस्तों आपको ये मूवी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी एक और मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।